Hi friend, welcome to PLC. आज के वीडियो में 16 नंबर जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करेंगे, इस पे हम लोग प्रोग्रामिंग करेंगे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखते हैं क्या कहते हैं। Write a program in C to display the first n terms of Fibonacci series. देखिए Fibonacci series जो है 0 1 1 2 3 5 8 13 21 आगे भी हो सकता है। तो देखिए ये एक सीरीज है। इस सीरीज की खास बात ये है कि इस सीरीज में अगला जो नंबर है वो अपने पीछे वाला दोनों का सम होता है। मतलब ये 0 और 1 को ऐड कीजिएगा तो क्या रिजल्ट आएगा, 1, ठीक है। अब ये जो 2 नंबर है ये अपने पीछे वाले दो का सम है, 1 एंड 1 को ऐड कीजिएगा तो 2 आएगा। तो उसी तरह ये जो 3 है ये अपने पीछे वाले दोनों का सम है। उस अगर इसको कंसिडर करते हैं 13 तो ये अपने पीछे वाले दोनों का सम है। ये, अ, 5 8 को अगर जोड़ते हैं तो 13 आएगा, ठीक है। तो इस तरह का आपको सीरीज प्रिंट करना है और एन टर्म्स तक यूजर देगा। मान लीजिए कि यूजर चाहता है कि वो जैसे कि ये कितना है, अ, फाइव, अ, नाइन, नाइन टर्म्स तक हुआ ये, मतलब ये संख्या की संख्या के ये जो भी संख्या दिख रहा है ये कितने टर्म्स तक है, 9 टर्म्स तक प्रिंट हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं कि 15 टर्म्स तक हो, आप चाहते हैं 20 टर्म्स तक हो, तो जितना यूजर इनपुट करेगा उतने टर्म्स तक Fibonacci series प्रिंट हो जाए। बस ये काम करना है। तो चलिए कोडिंग करने के लिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या तरीका वहाँ पे हम अपनाएंगे। तो सबसे पहला बात है कि, अ, दो नंबर पहले से मेरे पास होना चाहिए, जैसे कि 0 1 वो रहेगा तब तो फिर हम बाद में ऐड करते जाएंगे और फिर आगे का प्रिंट करते जाएंगे। बात समझ रहे हैं ना। कम से कम मेरे पास दो नंबर शुरुआत करने के लिए होना चाहिए। तो वेरिएबल बनाइए, जैसे कि एक का नाम दे दीजिए एन वन, दूसरा वेरिएबल का नाम दे दीजिए एन टू, तीसरा वेरिएबल का नाम दे दीजिए एन थ्री, ठीक है। लूप तो लगेगा ही, तो लूप चलाने के लिए एक वेरिएबल ले लीजिए आई। अब कितने टर्म्स तक आपको प्रिंट करना है तो उसके लिए यूजर से तो टर्म्स मांगेगा, तो लिख लीजिए एगो नम। इतना सारा वेरिएबल की जरूरत पड़ेगी। तो, आ, सबसे पहला बात है कि नम वन में कौन सा वैल्यू होना चाहिए, 0।
फिर नम टू में कौन सा वैल्यू होना चाहिए, वन। इतना हमको लेके पहले से चलना है ना। अब नम थ्री के लिए क्या होना चाहिए, num one plus num two. तो वो सब बाद में हम लोग करेंगे नीचे कोडिंग करने के दौरान। अभी तो वेरिएबल बनाए और उसको इनिशियलाइज किए। चलिए अब यूजर को मैसेज देते हैं, मैसेज क्या दें, वो कितने टर्म्स तक प्रिंट कराना चाहते हैं, बस उसके लिए वो वैल्यू दे दें। तो लिखिए enter the number of terms, बस, ठीक है। स्कैन एफ। चलिए नम में हमने क्या किया, वैल्यू ले लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, लूप लगाएंगे, ठीक है। तो लूप, लूप लगाने से पहले वो दोनों नंबर को प्रिंट कर देना है, ठीक है, जहाँ से स्टार्ट हमें लेना है। तो नम वन मतलब एन वन और एन टू वेरिएबल को प्रिंट हमें कर देना होगा। तो क्या करते हैं, प्रिंट एफ, प्रिंट एफ के अंदर परसेंट डी, एक स्पेस बीच में हमें चाहिए तो स्पेस हमको इस, इसी में दे देना होगा। फिर यहाँ पे स्पेस देते हैं और तब फिर प्रिंट करा दीजिए एन वन एन टू। चलिए ये स्टार्ट में ये पहले से रहेगा और लूप के अंदर अब आगे का काम होगा, आगे का सीरीज कैसे आए वो लूप के अंदर तय करना है, ठीक है। तो चलिए ये वाला जो, ये वाला जो प्रिंटफ है ये क्या काम करेगा, जीरो और वन पहले से प्रिंट कर देगा, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, लूप लगाना है, तो While loop लगाइए। अभी While loop पे ही हम लोग प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो While loop लगाएंगे। और कितने टर्म्स तक, जैसे कि यूज़र, यूज़र मान लीजिए कि देता है नाइन टर्म्स तक प्रिंट हो, ठीक है। तो दो तो हम लोग ऑलरेडी प्रिंट कर दिए, जीरो और वन, दो टर्म ऑलरेडी हो गया। तो यहाँ पे हमको क्या करना होगा, थ्री से स्टार्ट करना है। तो इसका मतलब three less than equal to num, समझ रहे हैं ना इस बात को। थ्री हम क्यों लिखे हैं, क्योंकि दो तो ऑलरेडी हम प्रिंट कर दिए ना, दो टर्म ऑलरेडी हो जा रहा है। तो थ्री टर्म से जो भी यूजर देगा वहां तक के लिए लूप चलाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब आ जाइए लूप के बॉडी के अंदर। लूप के बॉडी के अंदर क्या करना है, तीसरा नंबर कंस्ट्रक्ट करना है, मतलब एन थ्री के लिए हमें वैल्यू का जुगाड़ लगाना है। तो एन थ्री में वैल्यू कहाँ से आएगा, N one plus N two. अब आ गया तीसरा में, अब इसको भी प्रिंट कर दीजिए, प्रिंट एफ percent D N three हो गया। हाँ, अब हालांकि ये तीसरा नंबर तो बन जाएगा, बन गया। अब तीसरा नंबर बनने के बाद क्या होगा, अब जो करना है उस चीज़ को पहले ड्रॉ करके समझा देते हैं। अब ये रहा आपका एन वन, ये रहा आपका एन टू और ये रहा आपका एन थ्री। तो सपोज पहले से तो इसमें वैल्यू है जैसे कि जीरो वन, और एन थ्री में कहाँ से वैल्यू आ रहा है, इन दोनों को जोड़ने के बाद। तो दोनों को जोड़ने के बाद यहाँ पे आया वन, और ये तीनों अभी तक, अभी तक के कंडीशन में क्या है, प्रिंट हो चुका है जीरो वन वन। अब लूप के अंदर अगला लाइन क्या लिखा जाना चाहिए, अब क्या होना चाहिए, ये, ये जो एन टू का वैल्यू है वो एन वन को ट्रांसफ़र हो जाए, और फिर एन थ्री का वैल्यू है वो एन टू को ट्रांसफ़र हो जाए, तब ना बाद में फिर हम लोग आगे का भी आ, सीरीज प्रिंट कर पाएंगे। तो ये ट्रांसफ़र करना होगा। तो उसको करने के लिए क्या करना होगा, एन वन में वैल्यू किसका दे देना होगा, एन टू का, ठीक है, और एन टू में एन थ्री वाला वैल्यू दे देना होगा। बस हो गया, यही तो हो गया, इतना ही कोड लिखना था। अब आपका आगे का सीरीज जितना टर्म तक वो प्रिंट करना चाहे प्रिंट हो जाएगा। चलिए इसको रन करते हैं, देखते हैं कि हो रहा है कि नहीं। कितने टर्म तक, पहले हम नाइन टर्म तक ही करते हैं। ये तो लूप चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, इसको काटिए। गड़बड़ कहाँ हुआ है, गड़बड़ बताइए, आप लोग गेस कीजिए गड़बड़ कहाँ हुआ है। लूप जो चल रहा है तो इसका एक अंत होना चाहिए ना, ख़त्म कहाँ पे होगा। तो क्या करना होगा हमें, हमें ये जो थ्री है ये थ्री को ऐसे नहीं लिखना होगा, जो आई वेरिएबल है इसमें इस थ्री को डाल देना होगा और यहाँ पे आई को यूज करना होगा और लास्ट में आई प्लस प्लस करना होगा। समझ में आई? हाँ, अब रन कराइए। नाइन टर्म्स तक आपको देना है तो दीजिए, Fibonacci series प्रिंट हो गया। जितने टर्म्स तक देना है देते रहिए। फिर अब देते हैं जैसे कि हमें ट्वेंटी टर्म्स तक चाहिए, कोई बात नहीं, ट्वेंटी दीजिए। ट्वेंटी टर्म्स तक Fibonacci series प्रिंट हो गया। ठीक है, समझ में आया आपको? चलिए, अगर नहीं समझ में आया तो ज़रूर आप कमेंट कर सकते हैं कि हमें कहाँ पे दिक्कत आया। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर।